नमस्ते, अंकित मौर्य नाम है हमारा, आप देख रहे हैं study PowerPoint YouTube channel. आज का हमारा टॉपिक है टॉपर कैसे math पढ़ते हैं, कि वो 50 में से 50 लाते हैं, 50 में से 48 लाते हैं, 50 में से 40 लाते हैं या 40 प्लस मार्क्स कैसे लाते हैं। यानी टॉपर्स की बात करें तो math कैसे पढ़ा जाए। हमसे काफ़ी लोग सवाल करते हैं कि भाई math कैसे पढ़ा जाए, किस तरीके से पढ़ें कि हम math में अच्छा से अच्छा अंक ला पाएँ। math एक दिन भी नहीं छुए, मतलब थोड़ा बहुत टच किए हो और आपका 3 ही 4 दिन में पेपर है तो कैसे तैयारी करनी है, कुछ टॉपिक्स हैं हम उनके पर डिस्कस करेंगे आज। मतलब भाई एक स्टूडेंट हूँ, इस कारण से बता रहा हूँ किस तरीके से math पढ़ा जाए कि अच्छा अंक लाया जाए। क्या math में सभी क्वेश्चन रट लिए जाए, क्या सभी क्वेश्चन करना जरूरी है, इस बारे में भी हम बात करेंगे। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है, अंत तक देखना। पूरी चिट्ठी खोल कर, मतलब चिट्ठा खोल देंगे भाई किस तरह से पढ़ते हैं टॉपर्स, क्या उनके पीछे का राज होता है, कैसे वो पूरे टॉपिक्स कंटेंट सब, मतलब सब कुछ पूरी math याद रहती है। कोई भी सवाल दिए फटाक से लगा कर दे दिए, सब कुछ इस वीडियो में देखेंगे। लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि हमारे पास दो बुक्स हैं। एक है अप्लाइड मैथमेटिक्स थर्ड की, जो कि पॉलिटेक्निक थर्ड सेमेस्टर में पढ़ी जाती है। दूसरी हमारी बुक्स है आपकी क्या बोलते हैं polytechnic first semester applied math first की, देख सकते हो। दोनों से हम एक एक एग्जाम्पल के माध्यम से, एक एक चैप्टर के माध्यम से समझाएंगे। सभी चैप्टर की तो नहीं समझा सकते क्योंकि वीडियो काफी लंबी हो जाएगी। इसी कारण से दोस्तों हम दोनों का एक एक चैप्टर उठाएंगे और उसके मदद से हम दोनों चैप्टर की मदद समझेंगे। सबसे पहले हम उठाते हैं पॉलिटेक्निक फर्स्ट सेमेस्टर की अप्लाइड मैथमेटिक्स 1 की बुक। इसमें हम खोल लेते हैं, ओपन कर लेते हैं आपके समृद्ध संख्याएं वाला चैप्टर, यानी कॉम्प्लेक्स नंबर वाला चैप्टर। छोटा है समझने के लिए आपके है, इसलिए बता रहा हूं, छोटा लिया हूं, प्रीफर किया हूं। अब देखो दोस्तों इसके पीछे का और चीज समझ लो। हर चैप्टर में सिर्फ सिर्फ 4 या 5, बहुत ज्यादा ज्यादा 6 या 7 फार्मूले, 7 फार्मूले से ज्यादा फार्मूला होता ही नहीं है और 7 फार्मूले के बाद कोई टॉपिक बनती भी नहीं है। कहने का मतलब अगर इस 7 जो टाइप्स फार्मूले होते हैं, किस तरह से इन फार्मूले पर एक एक सवाल लगती है, अगर ये चीजें सीख गए ना तो समझो पूरी math, पूरा मतलब कॉम्प्लेक्स नंबर की अगर बात करें, अगर देखो कॉम्प्लेक्स नंबर की बात करें तो दोस्तों इसमें 4 टॉपिक्स हैं। 4 टॉपिक्स में ए कि सबसे पहला कि आपको a plus I B के रूप में व्यक्त करना आना चाहिए। दूसरी बात करें तो परिमेयीकरण करके a plus I B के रूप में होना चाहिए। तीसरी अगर बात करें तो ध्रुवीय रूप आपको आना चाहिए। चौथी बात करें तो मापांक आपको आना चाहिए। फिर अगला बात करें तो आपका इसका वर्गमूल निकालने आना चाहिए। यानी वही 4-5 टॉपिक है दोस्तों। अगर इस 5 टाइप को आपने समझ लिया किस तरह से भाई वर्गमूल निकालते हैं, किस तरीके से मापांक निकालते हैं, किस तरीके से कोणांक निकालते हैं और किस तरीके से हम दोस्तों a plus I b के रूप में व्यक्त करते हैं। अगर ये 5 टॉपिक्स अगर हमने आपको सिखा दिया तो क्या बताइए दोस्तों, आपको जो बुक में क्वेश्चन होते हैं वो तो 5 ही 6 टाइप्स के होते हैं ना, क्या नहीं कर लोगे? बिल्कुल कर लोगे यार। सिर्फ आपको कहने का मतलब अगर मैथ पढ़ते हो ना, क्वेश्चन अगर इंपॉर्टेंट है तो रट लेना चलेगा, समझ लेना, 2-4 बार प्रैक्टिस कर लेना, समझ लेना, रट लेना, जो करना सब कर लेना। लेकिन मैक्सिमम ज्यादातर करने के लिए सभी क्वेश्चन मैथ में नहीं रट सकते। इसी कारण से आप इन सातों, अगर जो हमने अभी कॉम्प्लेक्स नंबर की बात करें तो 4 टॉपिक्स हमने डिस्कस किए, 4 या 5, तो इस पे इन चारों पे फार्मूले पर एक एक क्वेश्चन लगा लो। अगर नहीं समझ में आया तो 2 क्वेश्चन कर लो, और पेपर में इन मेथड को याद किए रखना, क्वेश्चन को नहीं, मेथड को याद किए रखना, तभी आप कर पाओगे। अब बात हो गई फर्स्ट सेमेस्टर की मैथ की खत्म। अब हम आ जाते हैं भाई जो हमारे थर्ड सेमेस्टर वाले होंगे उनके लिए भी तो कुछ जरूरी है, उनके लिए भी हम चैप्टर खोल लेते हैं। उनका मैट्रिक्स वाला चैप्टर देखो ये रहा, ठीक है, देख सकते हो 2 चैप्टर नंबर है। अब इसमें हम बताते हैं कि 2 चैप्टर नंबर में आपको क्या क्या पढ़ने पड़ेंगे कि आपको यहां से अच्छे अंक मिले। अगर इसके मेथड को क्लियर करना है तो देखो यार, इसमें अगर हम पढ़ते हैं तो आपको क्या क्या आना चाहिए। तो इसमें आपको आना चाहिए एक तो अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में कैसे चेंज किया जाता है, एक टॉपिक हुई। दूसरी टॉपिक की अगर दोस्तों हम बात करें तो आपको यहाँ पे ए इनवर्स निकालना आना चाहिए, वो भी प्रारंभिक नियम की मदद से, ठीक है। तो 2 टॉपिक्स हुई। अब हम तीसरी बातें दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि हमने इतनी चीजें सीख ली। अगर हम इसमें आगे और बढ़ें तो आपको जो आपके मैट्रिक्स हैं इसके रैंक निकालना आपको आनी चाहिए। रैंक हो गया। अब रैंक के बाद जब हम आगे बढ़ें तो रैंक के साथ साथ आपको शून्यता यानी नल्टी निकालना आना चाहिए। फिर उसके आगे अगर बढ़ें तो नल्टी कहें मतलब या नल्टी जो आपकी शून्यता है और कोट ये उसकी रैंक, ये दोनों का सोपानक रूप विधि से कैसे निकालते हैं, इतनी आनी चाहिए। यानी दोस्तों 4 से 5 ही तो टॉपिक है, बहुत ज़्यादा तो नहीं है ना दोस्तों, सिर्फ 4 टॉपिक। यानी सबसे पहले आपको सीखना होगा, मेथड क्लियर करना होगा कि आपको जो है किस फॉर्म में अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में चेंज करना आना चाहिए। अगर हम दूसरी इस चैप्टर से बात करें जो मैथ थर्ड की है और दूसरे चैप्टर की हम बात कर रहे हैं, तो उसमें आपको क्या आना चाहिए भाई, इधर चली गई तो इधर मैं बता देना चाहता हूं आपको प्रारंभिक रूप से कैसे करते हैं वो आना चाहिए। फिर उसके बाद ए इनवर्स निकालना चाहिए प्रारंभिक मेथड से। फिर उसके अगले बढ़े तो भाई आपको आना चाहिए कोट निकालना, रैंक निकालना। रैंक निकाल लिए तो भाई नल्टी निकालने का फार्मूला हमने सब बताया, सब पूरी मैट्रिक्स एक एक क्वेश्चन बताया हूं और पूरा अंत तक बताया हूं, ठीक है ना। तो इस कारण से भाई आपको ये चलने चाहिए। फिर उसके बाद आपको सोपानक रूप वाला आना चाहिए, यानी यही आपके 4 पॉइंट थे। अगर दोस्तों आप ये 4 पॉइंट का मेथड क्लियर करके जाते हैं, बोर्ड एग्जाम में आपके ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं तो आपको मेथड क्लियर, फार्मूले याद, आप भाई क्वेश्चन लगा लोगे। लेकिन अगर क्वेश्चन रट के जाते हो तो लेकिन दूसरा क्वेश्चन आ गया तो नहीं लगा सकते गाइस, 90% लोग ऐसे नहीं कर सकते, ठीक है ना। इसलिए दोस्तों आपको मेथड क्लियर करने की जरूरत है। काफ़ी लोग मुझसे कहें कि भाई मैथ कैसी पढ़ी जाए, किस तरह से करें कि मेरे अच्छे अंक आ जाए, भाई तैयारी नहीं पा रही, क्वेश्चन नहीं याद होते। तो कुछ लोग भाई जो ऐसे कहते हैं उनके लिए भाई क्वेश्चन मैथ के नहीं याद किए जाते, मेथड क्लियर किया जाता है। हर जितने भी टॉप के चैप्टर हैं, अगर हम देखो पॉलिटेक्निक फर्स्ट सेमेस्टर की सबसे पहले बात कर लें, अगर उनको चैप्टर्स पढ़ने हैं तो कितने पढ़ने पड़ेंगे, तो देखो मैं बता देता हूं, टोटल उन्हें पढ़ने पड़ेंगे 22, यानी 22 चैप्टर पढ़ेंगे। और इन 22 में सब में 5 या 6 फार्मूले होंगे, किसी किसी में तो 2 ही है, तो 2 ही तो पढ़ने पड़ेंगे भाई। तो हर में अगर 2 ही जिसमें होगा 2 ही, तो सबके मेथड क्लियर कर लेना, सब कुछ तैयारी हो जाएगी। अब आ जाते हैं मैथ थर्ड पर। मैथ थर्ड की हमने पूरी प्रिपरेशन तो नहीं कराई है, लेकिन करा दूंगा जितनी, मतलब 30 नंबर से प्लस करा दूंगा जिससे वो पास हो सके, ठीक है ना। अभी भी जितना पढ़ाया हूं उतने से भी पास होता है, लेकिन कुछ और चैप्टर ला दूंगा तो पास हो जाओगे और अच्छे से। तो अगर हम देखो मैथ थर्ड की बात करें दोस्तों पूरे चैप्टर की, तो आपका 20 चैप्टर हैं और इसमें एक ग्रीन, गॉस एंड स्टोक का प्रमेय है जिसे नाम परसिस्ट दिया गया है। परसिस्ट मतलब ये होता है कि आप बाद में अगर टाइम मिले तो पढ़ लेना, ठीक है। और यहाँ से क्वेश्चन आते हैं मैथ 3 में, तो 22 चैप्टर इसमें भी है, यानी सब में भाई आपको मेथड क्लियर करने हैं। जिस तरह से पॉलिटेक्निक फर्स्ट सेमेस्टर की बुक से सभी के मेथड क्लियर करोगे 22 चैप्टर की, उसी तरीके से इसके भी कर लोगे तो भी अच्छा खासा कर ले जाओगे, ठीक है ना। कहने का पूरा होल मतलब गाइस कि आपको मेथड क्लियर करने हैं। एक दो क्वेश्चन के साथ प्रैक्टिस, जब प्रैक्टिस करोगे तो मेथड क्लियर हो जाएंगे। किस तरह से भाई इसके क्वेश्चन आए, डिजिट चेंज होती है, हम लगा देंगे। और पेपर में ध्यान रहे, बहुत रियर केस में बड़े वाले क्वेश्चन आते हैं, नहीं तो ऐसा क्वेश्चन आता है वो समय सेट रहता है दोस्तों, ताकि वो आसानी से हल हो जाए, ठीक है ना। तो ये बात रही भाई मेथड क्लियर। एक बात और इंपॉर्टेंट बताना चाहता हूँ, पेपर में जो पेपर मतलब क्वेश्चन आते हैं वो ज़्यादातर करके एग्जाम्पल आते हैं। ऐसा दोस्तों इसलिए क्योंकि जो बोर्ड पेपर बनाता है उसके क्वेश्चन निकालने में भी आसानी हो, साथ में उसको सॉल्व भी देना पड़ता है, या दूसरे जो होते हैं तो उनके लिए भी आसानी होगी क्योंकि सॉल्व पहले से रहेगा भाई, तुरंत कर देते हैं। नहीं तो जाकर बोर्ड का पेपर देख लेना, 100% में से मतलब लगभग 80% क्वेश्चन जो आते हैं, 60 मान लो 60% जो क्वेश्चन आते हैं वो आपके एग्जाम्पल से ही आते हैं, ठीक है ना। तो ये मत सोचना कि एग्जाम्पल लगा है तो हमें नहीं पढ़ना है, एग्जाम्पल भी पढ़ना है, प्रश्नावली भी पढ़नी है, मेथड क्लियर के साथ। अब बात कर लेते हैं मैथ कैसे सॉल्व करें। मैथ बता दूं दोस्तों, आपका पॉलिटेक्निक फर्स्ट सेमेस्टर है, 2.5 घंटे का पेपर होगा, 50 नंबर का होगा। मैं बता दूं अगर उसको अच्छे से करना चाहोगे मात्र 1 घंटे के अंदर अंदर में पूरे 50 क्वेश्चन, 50 नंबर के क्वेश्चन करके उठ जाओगे 1 घंटे में सिर्फ दोस्तों।
अगर इस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट करना मुझे, मैं अगले दिन बंदा सेवा में हाजिर है, अगले दिन वीडियो लेकर के मेथड की 50 एक घंटे में, और मैं जो वीडियो एक घंटे में लाऊंगा मैं सोच रहा हूँ मैं फास्ट मोड पे उसको लगा दूंगा, बिल्कुल सीधे सिंपल आपके सामने शूट होगी, पूरी वैसे की वैसे अपलोड की जाएगी। हो सकता है उसकी मैं एडिटिंग भी ना करूँ, जैसे उसमें थोड़ा इधर उधर हो सब कुछ वैसे डाल दूँ, ताकि आपको भी लगे कि भाई 2.5 घंटे का क्वेश्चन पेपर 1 घंटे में भी किया जा सकता है। कब? जब आपको सब कुछ चीज़ें आती होंगी। तो दोस्तों पूरा ऑल टोटल हमारा कहने का ये मतलब है कि आपको मेथड क्लियर करने हैं तो आपका सब कुछ आसानी से हो जाएंगे। तो गाइस पूरा बात रही कि मेथड आपको क्लियर करने होते हैं मैथ में पढ़ने के लिए, क्वेश्चन नहीं रटना होता, फार्मूले सब याद होने चाहिए बस। तो आप जब पेपर में जाएंगे तो इसी तरीके से कुछ याद करके जाएंगे। मैथ फर्स्ट सेमेस्टर की किस तरह से पेपर देने हैं उसको अगर आपको वीडियो चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में कमेंट कीजिए। I hope आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आई हो, तब एक इन्फॉर्मेशन जो इंपॉर्टेंट थी ये पसंद आई होगी तो लाइक करना ना भूलें, और नए हो तो सब्सक्राइब तो बनता है। साथ में इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने कॉलेज में जो आपके दोस्त होंगे उनके साथ, ताकि उन्हें भी पता सकते हैं मैथ फर्स्ट या मैथ थर्ड किस तरीके से पढ़ी जाए और उनको आ जाए भाई, और पेपर में अच्छे से 50 में 50, 50 में 40, 40 प्लस, 45 प्लस अंक कैसे लाए जाए, 100 में 100 जब होते हैं तो वहाँ कैसे लाए जाए। इस मेथड से अगर करोगे तो कभी नहीं चूक सकते और हमेशा बैक लगने की तो कोई चांस ही नहीं रहेगी भाई, ठीक है ना। तो इस वीडियो में तो इतना ही भाई, इस वीडियो को शेयर तो करोगे ही आप, और thanks for watching बताना चाहूँगा कि मुलाकात होगी भाई, मुलाकात होगी अब अगली वीडियो में कुछ और इन्फॉर्मेशन वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।